एन डी ए की संकल्प रैली हो गई पटना के gandhi maidan में, और इस रैली को सफल कहें या असफल कहें, ये रैली कितनी सफल रही, कितनी असफल रही, एन डी ए नेताओं के दावे कितने सफल रहे, कितने खोखले साबित हुए, इसी को लेकर डिबेट चल रहा है। तो इस रैली को मैंने करीब से देखा है, करीब से इसको कवर किया है। सुबह आठ बजे से ही हमारे संवाददाता हर जगह पर जमे हुए थे, मैं खुद लगा हुआ था। और मैं आपको बता दूं कि सुबह आठ बजे तक ये नहीं लग रहा था कि ये रैली सक्सेस होगी या इसमें लाखों की संख्या में लोग जुटेंगे। और उससे एक दिन पहले की बात करें, यानी आमतौर पर रैलियों की तैयारी में लोग पहले से जुट जाते हैं और जिस दिन रैली होती है उसकी पूर्व संध्या पर ही ज़्यादातर लोग दूर दराज से आने वाले लोग पहुंच जाते हैं पटना में, उनके खाने पीने की व्यवस्था भी होती है, उसका भी हमने जायजा लिया था। तो हमने ये आकलन लगाया था कि ये रैली में जो दावा किया जा रहा है कि लालू के गरीब रैला को फेल कर देगी रैली, वो सच साबित नहीं होगी। ये पहले ही हमें अंदाजा लग गया था, क्योंकि bjp नेताओं की तरफ से इस रैली में लोगों के लाने की कोई खास व्यवस्था दिख नहीं रही थी, न उनके ठहरने खाने की व्यवस्था दिख रही थी। ठीक है, एक दो नेता थे सच्चिदानंद राय जैसे जो भीड़ तो नहीं लाए, लेकिन भीड़ में नाश्ता बंटवाने की व्यवस्था में जुटे हुए थे। वो पच्चीस हजार लोगों के लिए नाश्ता बनवा रहे थे, पूड़ी, कचौड़ी, लड्डू और क्या क्या। लेकिन उन्होंने ये नहीं दिखाया कि वो कितनी लोगों को लेकर आ रहे हैं रैली में शामिल कराने के लिए, शामिल होने के लिए। तो bjp का कोई ऐसा नेता नहीं दिखा जो मीडिया को बुलाकर दिखाए कि हमने इतनी भीड़ जुटाई है, अपने इतने समर्थकों को रैली में शामिल होने के लिए लाया है। लेकिन JDU के नेता दिखे। वैसे तो ये एन डी ए की रैली है, लेकिन इस रैली में सबसे ज्यादा जोर JDU का दिख रहा है। अगर आप देखें झंडा बैनर के हिसाब से अंदाजा लगाएं तो सत्तर फीसदी JDU के कार्यकर्ता हैं इस रैली में और थर्टी तीस फीसद ही bjp के कार्यकर्ता। और सबसे बड़ी बात यह है कि JDU की वजह से अच्छी है। धीरे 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 बलियावी जी, ये रैली एन डी ए की है, लेकिन लग रहा है कि JDU की रैली है। झंडा सेवेंटी परसेंट लोग JDU के झंडा बैनर लेकर चल रहे हैं।
ऐसा है कि झंडा बैनर ये तो अपनी जगह है, जो फैक्ट है वो धरती पर दिख रहा। nitish kumar के नेतृत्व में पूरा बिहार गोलबंद है। बिहार को विशेष राज्य का दर्जा अगर मिल गया होता तो हमारे बिहार का एक एक बेटा आकाश पर झंडा गाड़ा होता, लेकिन हम ना हिम्मत हारे हैं ना हौसला हारे हैं। nitish kumar के नेतृत्व में बिहार भी जीतेंगे, देश भी जीतेंगे।
लेकिन मेरे मेरे सवाल मेरे मेरे सवाल का जवाब मेरे सवाल का जवाब
ज्यादा जोर JDU का दिख रहा है, और आगे बढ़िए।
चलते चलते ले लिया जाए, चलते चलते।
JDU के कार्यकर्ता ज्यादा दिख रहे हैं।
अब जनता दल यू के कार्यकर्ता हैं, सड़क पर उतरे हैं, दुनिया देख रही है, उसमें हमको क्या कहना।
कितना उत्साहित है?
पूरे बिहार का चालीस सीट nitish kumar की झोली में जाएगी।
मिलर स्कूल में पच्चीस हजार से ज़्यादा लोगों के खाने पीने की व्यवस्था थी, वहाँ पर सांस्कृतिक कार्यक्रम था और लोग उसमें दिख भी रहे थे। तो मानकर चलिए कि ये रैली एनडीए की रैली नहीं थी। कहा जा रहा था कि एनडीए की ये रैली है, संकल्प रैली इसका नाम दिया गया था। लेकिन सुबह आठ बजे के बाद जब हम सड़क पर निकले तो लोगों का हुजूम अचानक साढ़े आठ बजे के बाद दिखने लगा। मंत्री के जो आवास हैं उसी इलाके से ज़्यादातर लोग आ रहे थे और पूरा फ्रेजर रोड पर लोगों का तांता लगा हुआ था सुबह साढ़े आठ बजे से लेकर ग्यारह बारह बजे तक। यानी लगी लगा ऐसा लगा कि अब रैली ये सुपर डुपर हिट हो जाएगी। लेकिन सड़क पर जो भीड़ दिखती है, gandhi maidan में जाती है तो उसकी तस्वीर बदल जाती है। सड़क पर तो बहुत ज़्यादा भीड़ दिखती है, लेकिन जब वो gandhi maidan में भीड़ पहुंचती है तो एक छोटी सी शक्ल में बदल जाती है। यही हुआ, gandhi maidan में जो भीड़ पहुंची तो gandhi maidan को भर नहीं पाई। तीन तिहाई मतलब सोलह आना gandhi maidan भरा, चार आना खाली ही रह गया। और दावा किया गया था कि लालू के गरीब रैला के रिकॉर्ड को ये रैली तोड़ देगी। जयप्रकाश नारायण के आंदोलन के दौरान जो लोगों का जुटान हुआ था उसके रिकॉर्ड को भी ध्वस्त कर देगी, क्योंकि पुलवामा हमले के बाद, आतंकी हमले के बाद प्रधानमंत्री narendra modi ने जो पाकिस्तान को करारा जवाब दिया है उसको लेकर आज वो जयप्रकाश नारायण से भी ज्यादा लोकप्रिय हो गए हैं। ये दावा था एनडीए नेताओं का, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। लेकिन आप इस रैली को फ्लॉप भी नहीं कह सकते, क्योंकि दो लाख से ज्यादा लोग इस रैली में शामिल हुए थे। इस रैली के पहले कांग्रेस ने भी रैली की थी। कांग्रेस ने कई दशक के बाद पटना के gandhi maidan में रैली करने की हिम्मत जुटाई थी और वो भी रैली सफल थी, क्योंकि उसमें भी सत्तर पचहत्तर हजार लोग जुटे थे, यानी एक लाख से कम थे लेकिन जुटे थे। और एनडीए की रैली में दो लाख से ज्यादा लोग जुटे थे। तो ये कहा जा सकता है कि कांग्रेस की हैसियत से कांग्रेस की रैली कामयाब रही और ये JDU की रैली बन गई थी एनडीए की रैली। तो JDU की हैसियत को देखा जाए तो उस हिसाब से ये रैली भी कामयाब थी। लेकिन इस रैली का क्या असर, क्या इंपैक्ट आगामी लोकसभा चुनाव में पड़ेगा, अभी बता पाना बड़ा मुश्किल है, क्योंकि पुलवामा आतंकी हमले का जवाब जिस तरह से narendra modi ने दिया है उसके बाद narendra modi या bjp का ग्राफ बढ़ा है। लेकिन ये ग्राफ क्या चुनाव होने तक कायम रह पाएगा?
या इसको कायम रखने के लिए narendra modi और कुछ करने वाले हैं, ये तो आने वाला वक्त बताएगा और उसी पर चुनावी नतीजा निर्भर करेगा। लेकिन सबसे खास बात कि एनडीए की इस संकल्प रैली में JDU का जोर दिखा। सत्तर फीसद लोग JDU के थे, तीस फीसद से कम लोग BJP के थे और LJP के थे। यानी LJP BJP ने जोर ही नहीं लगाया, केवल JDU ने जोर दिखाया। और इसका मतलब यह भी है कि JDU ने इस संकल्प रैली के बहाने अपनी ताकत BJP को दिखा दी है कि बिहार में BJP nitish kumar के बगैर कुछ नहीं कर सकती, यानी कम से कम लालू यादव को शिकस्त नहीं दे सकती है। तो ये मकसद JDU का पूरा होता दिखा। आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो दोस्तों के साथ खूब शेयर करिए। अगर आपने अब तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिए। आपका सहयोग समर्थन लगातार मिल रहा है, उसके लिए बहुत बहुत आभार। नमस्कार।